आज बनाते हैं सबसे सस्ता, अच्छा और बेहद खस्ता खाजा। ढेर सारे परतों वाली ये मिठाई ना बनाकर आप लंबे समय के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। डेली खाना हो या सफ़र के लिए ले जाना हो, हर समय के लिए ये बेहद अच्छा ऑप्शन है। तो आइए बनाते हैं इसे। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी तो आपको पक्का से पसंद आएगी। तो इस मिठाई को बनाने के लिए ना मैं इस्तेमाल कर रही हूँ दो कप maida. देखिए, कोई भी कप या कटोरी से आप मेजर कर लें। चुटकी भर ना इसमें नमक डाल दें। किसी भी मिठाई में चुटकी भर नमक डालने से ना उसका स्वाद जो है बढ़ जाता है। अब इसमें डाल दें दो से तीन चम्मच घी। देखिए, रिफाइंड ऑयल का इसमें मोयन नहीं डालना है, घी का मोयन डालना है। दो से तीन चम्मच या चार चम्मच ही डालना है, इससे ज़्यादा इसमें ज़रूरत नहीं होगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद ना हाथ से मुट्ठी बनाकर देख लें, अगर इकट्ठा हो जाता है तो इसका मतलब है हमने मोयन इसमें अच्छा डाला है। देखिए, बहुत ही अच्छा है ये। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, नॉर्मल वाटर, और एक सेमी सॉफ्ट आटा तैयार कर लेंगे। देखिए, ये जो रेसिपी है ना बेहद सिंपल है और ये खाने में तो बेहद लाजवाब लगता है। तो बस इस तरीके से मैंने सेमी सॉफ्ट आटा तैयार कर लिया है, यानी कि ना बहुत ज़्यादा ये सॉफ्ट है ना बहुत ज़्यादा हार्ड है। बस अब इसे ढक कर रख दें करीब दस से पंद्रह मिनट के लिए। चलिए, इसकी लेयरिंग करने के लिए हमें चाहिए दो से तीन चम्मच maida और इसमें डाल दें एक से दो चम्मच देसी घी। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसे एक साइड रख देते हैं। इधर इस आटे को भी रखे हुए ना दस मिनट हो चुका है। एक बार हल्का सा इसे गूंथ लेंगे। अब इसे छोटी-छोटी लोइयां बना लें। अब थोड़ा-थोड़ा आटा लगाकर एकदम पतला इसे बेल लें। जितना पतला आप बेल सकते हैं ना उतना पतला आप इसे बेल लें। और इसी तरीके से सारे ये जो पेड़े हमने तैयार करके रखे हैं ना बेल कर तैयार कर लेंगे। और सारे पेड़ों को मैंने इस तरीके से बेल कर तैयार कर लिया है। अब ये जो maida और घी का मिक्सचर है ना इस तरीके से लगाते जाएंगे और इसके ऊपर दूसरा बेला हुआ जो रोटी है ना उसको लगाते जाएंगे।
बस एक बार फिर से इसके ऊपर maida और घी का मिक्सचर लगाएंगे, अच्छे से फैला लेंगे और फिर से इसके ऊपर दूसरा लेयर रखेंगे। बस इस तरीके से मैंने सारी लेयरिंग कर ली है। अब इसे हल्का सा बेल लेंगे। अब अच्छे से रोल कर लें। अब इसे हल्का सा फैलाते हुए ना रोल कर लेंगे और हल्का सा दबा देंगे। बस इस तरीके से जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है ना, उस तरीके से इसे कट कर लेना है। बहुत ही सिंपल तरीका है, इसे आप जब मर्जी बना सकते हैं और इसे बनाकर आप लंबे समय के लिए रख भी सकते हैं। बस इस तरीके से कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसकी जो आ, मोटाई है ना, बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है, नहीं तो इसको फ्राई करने में बहुत समय लगेगा। तो जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है ना, उसी तरीके का आप कट करें। बस एक इंच से भी कम चौड़ा मैंने इसे रखा है। बस अच्छे से मैंने सारा काट लिया है। अब इसे मीडियम हॉट ऑयल में, ये मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, उसमें फ्राई करेंगे। गैस का फ्लेम जो है वो लो से मीडियम के बीच में रखें। तेज़ आंच पर फ्राई नहीं करना है क्योंकि इसे फ्राई करने में ज़्यादा समय लगेगा। करीब पंद्रह से बीस मिनट आपको लग सकता है इसे फ्राई करने में, क्योंकि इसमें बहुत सारे लेयर्स हैं जिसको कि फ्राई होने में समय लगेगा। इसलिए पेशेंस रखें और इसे थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते हुए ना फ्राई कर लें। देखिए इसका कलर जो है ना बहुत ही धीरे धीरे चेंज होगा, तभी ये जाके अच्छे से फ्राई होगा। जब इस तरीके से दिखने लगे ना, अंदर का लेयर भी देखिए अच्छे से फ्राई हो गया है, तब इसे बाहर निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हुआ है। अगर ये अच्छे से फ्राई नहीं होगा ना तो खस्ता नहीं लगेगा, इसलिए आप इसे धीमी आंच पर ही फ्राई करें। इतना फ्राई करने में पूरे अट्ठारह मिनट लगे हैं मुझे। चलिए अब इसके लिए चाशनी तैयार कर लेते हैं। चाशनी तैयार करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ डेढ़ कप चीनी। देखिए आप इसे कम भी बना सकते हैं, यानी एक कप चीनी के साथ भी बना सकते हैं। डेढ़ कप चीनी से बनाने में क्या है कि थोड़ा बहुत चाशनी तो आपका ज़रूर बचेगा। थोड़ा सा मैंने इसमें इलायची डाल दिया है और एक कप पानी डाला था। बस अब इसे छः सात मिनट या आठ मिनट ना तेज़ आंच पर पका लेंगे। जब इसमें इस तरीके से बबल्स दिखने लगे ना, इसका मतलब है कि ये जमने की कंसिस्टेंसी में आ गया है। तब ये जो हमने khaja फ्राई करके रखा है ना, उसे इसमें डालकर दो तीन मिनट हाई फ्लेम पर चला लेंगे। बस अब इसे बाहर निकाल लेंगे।
दो तीन मिनट चलाने के बाद ना इसे आप बाहर निकाल लें। ठंडा होने के बाद आप देखेंगे इसके ऊपर बहुत ही अच्छी एक लेयर आ गई है पतली सी ये चीनी की, जो कि खाने में बेहद लाजवाब लगता है। अब मैं आपको बताती हूँ, इस तरीके से अगर चाशनी बच जाता है ना तो कोई दिक्कत नहीं है, ये ख़राब नहीं होता है। इसे आप थोड़ी देर तक पकाएंगे ना तो ये अपने आप ही जम जाएगा और जब ये जम जाएगा ना तो इसे आप ग्राइंडर में डालकर बूरा बना लें। बस इसे आप किसी भी मिठाई में इस्तेमाल कर सकते हैं और किसी भी डब्बे में आप रख लें, ये ख़राब नहीं होता है। तो बस ये हमारा एकदम खस्ता खाजा बनकर तैयार हो चुका है। सच मानिए खाने में ये इतना अच्छा लगता है कि एक बार जब आप इसे खाएंगे ना तो बस खाते ही रह जाएंगे। देखिए एकदम लेयर्ड ये बना हुआ है और बेहद लाजवाब लगता है। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.